Yojana in Hindi YouTube channel पर आपका स्वागत है। विकलांगों को होली का ज़बरदस्त तोहफा, विकलांगों को मिलेगी मोटराइज ट्राईसाइकिल और आप इस तारीख से पहले जल्दी करें आवेदन। और कितनी ट्राईसाइकिल आपको मिलेंगी और कहां पर मिलेंगी वह हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। और आप इसके लिए कैसे आवेदन कर सकते हैं और किस तारीख से पहले आवेदन कर सकते हैं, सब कुछ जानकारी आपको यहीं पर मिलने वाली है। तो अगर आप एक विकलांग हैं तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा और अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए और चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। तो चलिए बताते हैं कि कहाँ पर यह मोटराइज ट्राईसाइकिल दी जाएगी और इसके लिए आवेदन आप कब तक कर सकते हैं। दिव्यांगों को होली के त्यौहार पर खुशखबरी है। पंद्रह वर्ष से लेकर के पैंतालीस वर्ष आयु वर्ग के इकतीस दिव्यांगों को विधायक की अनुशंसा पर इकतीस स्कूटी की सौगात मिलेगी। इसके लिए चार मार्च तक फॉर्म भरे जाएंगे। अक्षेत्र के अध्ययनरत व रोजगार के लिए आने जाने वाले दिव्यांगों की परेशानी को देखते हुए सिकराय विधायक व महिला एवं बाल विकास विभाग की मंत्री ममता भूपेश ने होली के त्यौहार के मद्देनज़र अभिशंसा कर अपने विधायक कोटे से जिला परिषद से प्राप्त प्रशासनिक व वित्तीय स्वीकृति के अनुसार इकतीस स्कूटी मोटराइज ट्राईसाइकिल के लिए दिव्यांगों का चयन कर सौगात दी जाएगी। जी हाँ दोस्तों, इकतीस दिव्यांगों को यह ट्राईसाइकिल दी जाएगी जो मोटराइज ट्राईसाइकिल है, और इसके लिए चार मार्च तक आप आवेदन कर सकते हैं। और कैसे आवेदन कर सकते हैं वह भी आपको आगे बताएंगे। सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग ने सिकराय विधानसभा क्षेत्र के चलन निशक्तता के पात्र पंद्रह से पैंतालीस वर्ष के दिव्यांगजनों मोटराइज ट्राईसाइकिल के लिए आमंत्रित किए जा रहे हैं। इसके लिए पात्र दिव्यांग ऑफलाइन आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तिथि चार मार्च निर्धारित की गई है।
निर्धारित आवेदन पत्र का प्रारूप प्राप्त करने एवं अन्य कोई भी जानकारी के लिए दिव्यांगों की सुविधा के लिए सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग कलेक्ट्रेट परिसर में कमरा नंबर एक सौ उनतालीस में संपर्क कर सकते हैं। साथ ही सुविधा के लिए टेलीफोन नंबर ज़ीरो एक चार दो सात दो दो तीन चार चार शून्य पर भी संपर्क कर सकते हैं। समिति द्वारा किया जाएगा चयन। सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता विभाग के सहायक निदेशक डॉक्टर करतार सिंह मीना ने बताया है कि सिकराय विधायक ममता भूपेश की अनुशंसा पर इकतीस दिव्यांगों को स्कूटी वितरित की जाएगी और निर्धारित तिथि चार मार्च तक आवेदन प्राप्त करने के बाद चयन समिति के द्वारा पात्र दिव्यांगों का चयन किया जाएगा। सिकराय क्षेत्र के पात्र दिव्यांग आवेदन करके लाभ उठा सकते हैं। देखिए, जो राजस्थान का दौसा जिला है उसमें एक विधानसभा क्षेत्र पड़ता है सिकराय। तो अगर आप सिकराय के रहने वाले हैं तो आप आवेदन कर सकते हैं चार मार्च से पहले और स्कूटी का आप लाभ ले सकते हैं। आपको भी अगर पात्र हुए तो स्कूटी दिया जाएगा। तो इसके लिए आप ऑफलाइन आवेदन कर सकते हैं, आप अपने ब्लॉक में जाकर के आवेदन कर सकते हैं जो सिकराय ब्लॉक पड़ता है। तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करिएगा।